आज HimachalihealthyKitchen में बनने वाले हैं बिल्कुल होटल स्टाइल लौकी का कोफ्ता, जो कि एक हेल्दी वे से बनाया जाएगा। बनेगा होटल स्टाइल लेकिन बहुत कम चीज़ों के साथ। आज बहुत ही कमाल के टिप्स मिलने वाले हैं, तो वीडियो ध्यान से लास्ट तक देखना है आपको। सभी देखने वालों को नमस्ते, ओम नमः शिवाय, जय माता दी। स्वागत है आपका HimachalihealthyKitchen में। तो आजकल मार्केट में बहुत ही ताज़ा ताज़ा घी आनी स्टार्ट हो गई है, तो क्यों ना उनके कोफ्ते बनाए जाए। यहाँ आधा किलो घिया को मैंने कद्दूकस किया है। जो मीडियम वाले होल होते हैं ना कद्दूकस से, उसके से मैंने इन्हें कद्दूकस किया है। उसी से अच्छी इसकी जो कोफ्ते की जो शेप है ना वो आती है, इसलिए मीडियम वाले होल से कद्दूकस किया है। उसके बाद इसका जितना भी पानी था ना वो मैंने हाथ से दबाते हुए अलग इसका पानी किया है। यहाँ इसका पानी है बहुत हेल्दी है, ये आज की डिश में यूज़ होगा। गलती से भी इसे फेंकिएगा नहीं, क्योंकि जो घिया यहाँ पे हमने कद्दूकस की है, मैं कहूँ तो उससे भी हेल्दी ये पानी है इसका। काफ़ी पानी इसमें से निकला है क्योंकि ताज़ा थी ना। यहाँ पे पाँच चम्मच मैंने बेसन के लिए है, बाइंडिंग के काम आएंगे। तीन अनियन लिए हैं मैंने यहाँ पे, जिन्हें मैंने कद्दूकस से ही घिसा है। ये भी एक बहुत कमाल का टिप्स है टेस्टी कोफ्ते बनाने के लिए कि कद्दूकस से घिसी हुई चीज़ें ही लेनी है। तीन अनियन लिए हैं, तीन ही टमाटो को कद्दूकस से घिसा है। एक जैसी क्वांटिटी है बेसन, अनियन, टमाटोज़ की। अब आइए सबसे पहले तो जो हमने यहाँ पे लौकी ली है इसमें हम मसाले डालेंगे। आधी छोटी चम्मच यहाँ पे मैंने लाल मिर्च, चम्मच का तिहाई हिस्सा मैंने नमक लिया है, कुछ डाल दिए हल्दी, कुछ यहाँ पे पीसा हुआ धनिया भी मैंने ले लिया है। इनको अच्छे से हम मिला देंगे। नमक कम लिया है क्योंकि जब हम आगे अभी इसको बनाएंगे ना, जिस टेक्निक से मैं बनाऊंगी आगे भी यूज़ होगा। कुछ यहाँ पे मैंने डाल दी है इसमें अजवाइन, जो डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होगी। अभी हम इसमें पहले दो चम्मच डालेंगे बेसन के, मिला लेंगे। जैसे जैसे हमें लगता जाएगा वैसे वैसे हम बेसन डालते जाएंगे इसमें। तो मतलब इसकी एक अच्छी खासी बाइंडिंग होनी चाहिए, बहुत सख्त नहीं। मैं बताऊंगी, आप देखते जाइए, बहुत ध्यान की चीज़ है। बहुत स्पॉन्जी टेस्टी यदि कोफ्ता बनाना है तो बहुत कमाल की वीडियो ध्यान से देखिएगा। ये देखिए अब मैंने वापस से इसमें दो स्पून डाल दिए हैं, इन्हें भी मैं मिला लूँगी पहले।
आप स्पून से भी मिला सकते हो ऐसे, लेकिन हाथ से ज़्यादा अच्छे से ये हो जाता है। अब यहाँ पे लास्ट जो स्पून बचा था वो भी मैंने डाल दिया। अब आप यहाँ बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल ऐसा ये होना चाहिए जो हम यहाँ पे इसका जो घोल बनाएंगे। ये देखिए कि बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल सॉफ्ट इसका जब हम इसका लड्डू जैसा बनाए ना, बिल्कुल सॉफ्ट वो बने। ऐसा नहीं कि ये बहुत टाइट बहुत सख्त बन जाए तो क्या होगा, जो कोफ्ता बनेगा ना बाद में वो भी वैसा ही टाइट होगा ना, उसमें कुछ लिक्विड जा पाएगा, क्योंकि हम आगे अभी मसाले बनाएंगे ना, बहुत ही जायके वाली बनने वाली है ये डिश। बिल्कुल ऐसे KOFTE बनने चाहिए जिसकी शेप देते हुए हल्का सा टाइम लगे, बिल्कुल ऐसे बने वो देखिए। ये बाद में भी ऐसे ही स्पॉन्जी होंगे, बहुत मस्त बनेंगे ये। दो बना लिए, बिल्कुल ऐसे ही सभी को बना लेती हूँ। यहाँ पे सभी कोफ्ता मैंने बना लिया है, गोल गोल शेप दी है क्योंकि जो KOFTE हैं वो ऐसे ही अच्छे लगते हैं। यदि तो हमने पकौड़े बनाने होते तो हम कोई भी शेप दे देते हैं। अब गैस पे हम तेल लगा देंगे। इनको अच्छे से तेल को सेक लिया है। उसके बाद लो टू मीडियम आंच पे हम पकाएंगे KOFTE। डाल देंगे इसमें, सभी इसमें एक साथ आ जाएंगे। आधा किलो घिया थी, हल्की सी आधा किलो से ज़्यादा थी, तो बस ये मैं सभी इसमें डाल दूँगी। उसके बाद इसे कुछ टाइम तक हम यानी कि आधा मिनट के आसपास तक इसे सिकने देंगे। उसके बाद इसे हम पलटेंगे। एकदम से इसे पलटना नहीं है, नहीं तो जो क्या है ना, जो बढ़िया सी शेप दी है ना वो नहीं आएगी, एकदम से हम इसे हिला देंगे तो। इसलिए आधा मिनट के लिए सिकने देते हैं। यहाँ पे आधा मिनट का टाइम जो है वो अब होने वाला है। हल्के से ये सिक गए, देखने में भी लगता है। आइए अब इन्हें हम पलट लेते हैं। देखिए बहुत बढ़िया से सिके हैं। इन्हें दो से ढाई मिनट तक अच्छे से पकाना होता है, तेल में तलना होता है यानी कि तेल में, तभी ये बीच तक पक पाते हैं। बहुत ही अच्छा टेस्ट आ पाता है। साथ में इस चीज़ का आप ध्यान दीजिएगा जब भी कोफ्ता बनाए, बहुत बढ़िया बनेंगे। जितना बेसन कम यूज़ हो सके, जैसे कि मैंने काफ़ी कम बेसन यूज़ किया है, तब बनता है वो कमाल का वो होटल वाला कोफ्ता या शादी ब्याह वाला कोफ्ता। अब ऐसे ही अलटते पलटते हुए दो ढाई मिनट के लिए इसे हमने अच्छे से पकाना है ताकि बीच तक ये पक जाए। कोफ्ता बनेगा ना, जितना स्पॉन्जी बनेगा उतना ही कमाल का बनेगा। ये देखिए अच्छे से सिक गया है सभी जगह से। उठा देंगे हल्का सा ऐसे किया ताकि तेल निकल जाए।
तो देखिए यहाँ सभी को मैंने ऐसे ही उठा लिया है। देखिए कितने बढ़िया बने हैं, ऐसे भी आप इनका आनंद उठा सकते हैं। अब लगा देंगे पैन में हम तेल, दो से तीन चम्मच ही तेल के लिए हैं, क्योंकि कोफ्ता तला हुआ है तो काफ़ी हैवी हो जाएगा, तेल यहाँ कम यूज़ किया है। आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे क्यूमन सीड्स डाल दिया है। जैसे ही ये चटक जाए इसमें कद्दूकस किया हुआ मैं प्याज डाल दूँगी। एक यहाँ पे ख़ास टिप्स मैं दूँगी जो मैंने बहुत कम लोगों को आज तक बताया है। जब मैं ये लौकी के KOFTE बनाती हूँ तो सब कहते हैं वाह वाह क्या चीज़ बनी है। उसके पीछे एक जो सबसे बड़ी बात है वो ये कि जो हमें प्याज है ना वो कद्दूकस से घिस के लेना चाहिए, वो बहुत बढ़िया टेस्ट इसमें देता है। तो देखिए यहाँ प्याज जो है अच्छे से भुन भी गया है, ये देखिए बहुत बढ़िया से भुन गया। पीसे हुए मसाले डालूंगी। अब यहाँ पे कुछ मैंने यहाँ लाल मिर्च, कुछ मैं नमक, कुछ मैं हल्दी इसमें डालूंगी। ज़्यादा नहीं डालनी है ये चीज़ें, उतनी ही डालनी है जितने अनियन साथ में टमाटो की क्वांटिटी हो, क्योंकि कोफ्तों में हमने ये चीज़ें पहले से ही डाली है। हल्का सा इसे पकाएंगे तो आप भी ध्यान दीजिएगा कद्दूकस से घिस के ही यहाँ पे प्याज लीजिएगा। यदि हम इसे मिक्सी में पीस के लेते हैं ना तो वो बात नहीं आती है कोफ्तों में जो इससे आएगी। देखिएगा लास्ट में क्या बढ़िया कोफ्ता बनता है। तो अच्छे से मसालों को भून लिया। अब इसमें टमाटोज़ डाल दूंगी। बहुत बढ़िया। इन्हें हल्का सा हम पहले ना ऐसे ही आधा मिनट के लिए ऐसे ही मैं इन्हें पकाऊंगी, उसके बाद इसमें पानी डालूंगी। लेकिन पानी हम कौन सा डालेंगे देखते जाइए। अभी आप पकने देते हैं पहले इसे हल्का सा, आधा मिनट के लिए मैंने पका लिया। अब जो हमने लौकी का पानी बचाया था ना, जो हमने कद्दूकस किया था, इसमें से हमने घिया निकाल दी थी कोफ्तों के लिए, जो पानी बचा था वो यहाँ डालना है। मैं आपको सच्ची बात कहूँ ना तो जो घिया है ना उससे भी कहीं हेल्दी है ये घिया का पानी, इसलिए फेंकना तो बिल्कुल नहीं है। पानी कुछ कम था तो मैंने कुछ पानी ऐसे भी डाल दिया है इसमें।
यहाँ पे हमें पानी की क्वांटिटी कुछ ज़्यादा डालनी होती है एक अच्छा स्पॉन्जी कोफ्ता बनाने के लिए। आइडिया लगा के बताऊँ तो जितनी घिया है उससे डबल क्वांटिटी
पानी की इसमें डालेंगे ना तब आएगा वो कमाल का टेस्ट कोफ्तों में, बिल्कुल भी शिकायत नहीं आएगी ऐसी कि कोफ्ता बन गया बनने के बाद सूखा सूखा, बिल्कुल ऐसी शिकायत नहीं आने वाली है। तो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी पानी की डालनी है। ऐसे ही ख़ास टिप्स आप जानना चाहते हैं, इजी वे से कैसे कुकिंग की जाती है ये आप जानना चाहते हैं तो HimachalihealthyKitchen में आइएगा, ऐसे कमाल के टिप्स मिलेंगे जो शायद आपने पहले ना सुने हो। तो पकने देते हैं अभी।
यहाँ पे अच्छे से उबाल आ गया है, ढक्कन उठा दिया है मैंने। बहुत बढ़िया खुशबू है मसालों के पकने की, घिया का पानी पक चुका है,
बहुत बढ़िया बने हैं। देखिए जब इतने लिक्विड पहले से होंगे ना, अब जब हम इनमें वो स्पॉन्जी टाइप कोफ्ता इसमें डालेंगे ना, तो वो यहाँ से कुछ खटास, कुछ अनियन का टेस्ट, कुछ मसालों का टेस्ट उन कोफ्तों के बीच तक जाएगा। जो कमाल होगा, जितने जूसी वो बनेंगे ना कि यदि आप उन्हें हल्का सा भी दबाओगे तो उसमें से बहुत ही कमाल का ये टेस्टी सी यहाँ की ये ग्रेवी उसमें से निकलेगी। बहुत बढ़िया कुक हो गए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे फाइनली जो हमने बनाए थे बहुत ही यम्मी से कोफ्ता, वो इसमें डालेंगे। देखिए इतना ज़्यादा लिक्विड मैंने इसमें डाला था, तब जाके ये ऐसे बनेंगे कि आप इन्हें पाँच छः घंटे के बाद भी खाओगे ना बनने के, तो भी ये स्पॉन्जी टाइप हल्के से लिक्विड ही होंगे। हल्का सा ऐसे इन्हें ऐसे बिल्कुल इससे ढक देंगे। अब लगाएंगे इस पे हम ढक्कन। ढक्कन लगा के हमने अभी दो मिनट के लिए इन्हें पकाना है। दो मिनट के लिए जब पकाएंगे ना, तब देखिएगा क्या होटल स्टाइल सभी से टेस्टी ये बनेंगे, चाहे शादी हो, ShadiWaleKofte हो या कोई भी। तो पकने देते हैं दो मिनट तक। दो मिनट का टाइम हुआ है, ढक्कन उठाएंगे। वाह, क्या डिलीशियस, क्या टेस्टी, क्या लाजवाब, क्या बढ़िया चीज़, कोई भी नाम दे, लेकिन देखिए दिखाती हूँ मैं उठा के, बहुत स्पॉन्जी, देखने में देखिए कितना फूल गया है जो कोफ्ता है, यानी कि जो लिक्विड है वो बीच तक इनमें चला गया है। बिल्कुल होटल स्टाइल कोफ्ता जो कि बोल में निकल गया है, जो देखने में ही कहता है कि झटपट से मुझे खा लीजिए। शायद ऐसे KOFTE आपको मिले या ना मिले। बहुत यम्मी कोफ्ता ऐसे बनता है। आप जो मैंने टिप्स दिए उसे फॉलो कीजिएगा। कोफ्ता जब आप उन टिप्स के साथ बनाओगे ना, जो जो चीज़ें कही उसका ध्यान दोगे तो देखिएगा कि क्या बढ़िया चीज़ बनती है। बहुत बढ़िया कोफ्ता ऐसे बनता है। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट तो बनता है ना। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा। अब मिलेंगे ऐसी ही एक टेस्टी सीरीज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।